हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में चर्चा करेंगे हम class sixth English की बुक हनी शक्ल से चैप्टर नंबर सेवन और इसका नाम है चैप्टर का टाइटल है fair play. इसकी एक्सप्लेनेशन, समरी, वर्ड मीनिंग, ये सारी चीज़ें हम देखेंगे। देखो, ये जो चैप्टर है ये दरअसल एक कहानी है और ये कहानी जो मूल रूप से लिखी है हिंदी में लिखी गई है और munshi premchand इसके लेखक हैं। munshi premchand ने इसको पंच परमेश्वर नाम से लिखा और पंच परमेश्वर नाम से लिखा और इसका जो हिंदी वर्जन है या जिसे हम कहें हिंदी में जो अनुवाद, उसमें हिंदी का जो अनुवाद किया है अंग्रेजी में, अंग्रेजी में अनुवाद ये fair play के नाम से किया गया है। तो हम इसका हिंदी अनुवाद देखेंगे। आप चाहें तो हिंदी की कहानी पंच परमेश्वर को भी आप नेट से या किसी किताब से पढ़ सकते हैं। बहुत ही अच्छी कहानी है, बहुत अच्छी कहानी है, कहानी है ये, और इसीलिए इसका हिंदी से अंग्रेजी में संस्करण करके आपको अंग्रेजी में पढ़ाया जा रहा है। तो कहानी है क्या, इसको हम थोड़ी सी समरी इसकी जान लेते हैं कि जो कहानी है इसमें क्या है कि एक जुम्मन शेख है और एक अलगू चौधरी है, दोनों दोस्त हैं, बहुत गहरे दोस्त हैं, दोनों भिन्न भिन्न धर्मों के हैं। और जुम्मन के साथ जुम्मन की एक मौसी रहती है जिसे, आ, इस्लाम धर्म में उनको खाला कहा जाता है, वो खाला कहते हैं। तो जुम्मन शेख की खाला रहती है। जुम्मन शेख के नाम जो खाला है वो क्या करती है, अपनी प्रॉपर्टी सारी उसके नाम कर देती है। कुछ समय बाद ऐसा होता है कि जुम्मन शेख की पत्नी आनाकानी करने लगती है और ठीक तरह से उसका पालन पोषण नहीं करती है। तो जो मौसी है, जो खाला है, वो कहती है एक दिन जुम्मन से कि जुम्मन बेटा ऐसा है कि मेरा ऐसे काम नहीं चलेगा, तुम्हारी पत्नी परेशान रहती है, तो इससे तो अच्छा है कि तुम मुझे महीने पे भत्ता दे दिया करो, गुजारा भत्ता दे दो, पैसे दे दिया करो और मैं अपनी अलग से रसोई बना लिया करूंगी। तो जुम्मन शेख विपरीत जवाब देता है, यानी बेशर्मी भरा जवाब देता है। तो इससे नाराज होकर के जो मौसी है वो गांव की पंचायत बुला लेती है और पंचायत में पंच किसको बनाया जाता है, पंच बनाया जाता है अलगू चौधरी को, जो उसका खास दोस्त था। अब जुम्मन शेख तो समझ रहा था कि मेरे पक्ष में फैसला आएगा, लेकिन अलगू चौधरी ने फैसला सुनाया बिल्कुल न्यायपूर्ण, जो न्याय होना चाहिए। फैसला मौसी के पक्ष में गया और जुम्मन शेख को गुजारे भत्ते के रूप में उसको पैसे देने पड़े। कुछ समय बाद क्या होता है कि पासा पलट जाता है, यानी समय बदल जाता है, समय करवट ले लेता है। अलगू चौधरी का एक बैल मर जाता है। बहुत पुराने समय की कहानी है, तो उसमें बैलों से हल जोते जाते थे, गाड़ियाँ खींची जाती थी। तो एक बैल मर जाता है, दूसरे बैल को वो समझू साहू के लिए बेच देता है। लेकिन क्या होता है कि जो समझू साहू है उसके यहाँ भी बैल जा कर के वो दूसरा बैल कुछ ही दिनों में मर जाता है। अब समझू साहू ने अलगू चौधरी से बैल उधार लिया था कि भाई एक महीने बाद मैं आपके पैसे दे दूँगा। अब उसने क्या, उसके मन में बेईमानी हो गई कि भाई बैल मर गया, मैंने कुछ कमाया तो है नहीं, पैसे कहाँ से दूँ? तो कुछ दिन गुजरते गए, काफ़ी दिन हो गए, तो अलगू चौधरी ने उससे पैसे मांगे। तो समझू साहू उस पर बिगड़ उठा कि मैं पैसे नहीं दूँगा, तूने मुझे बीमार बैल दिया था, बैल मर गया, मैं पैसे नहीं दूँगा, और चाहो तो आप एक महीने के लिए मेरा बैल ले जाओ और मुझे वापस कर देना। तो इस बात से नाराज होकर के जो अलगू चौधरी है उसने फिर पंचायत बुलाई और पंचायत में समझू साहू ने उसके जुम्मन शेख, जो अलगू चौधरी से नाराज हो गया था उस न्याय के कारण, जुम्मन शेख को पंच बनाया। तो जुम्मन शेख को जब पंच बनाया तो अलगू चौधरी डर गया कि भाई ये अपनी दुश्मनी निकालेगा तो हो सकता है मेरे खिलाफ फैसला दे दे। लेकिन जुम्मन शेख जब पंच बना, जब मुखिया बना, तो इसके मन से भी वही न्याय निकला, क्योंकि पंच की जो आवाज़ होती है वो ईश्वर की आवाज़ होती है। उसे ऐसा पद दिया जाता है जहाँ वो निर्णय करता है बिल्कुल निष्पक्ष होकर के, बिना किसी भेदभाव के। तो ये जो पाठ है, ये जो कहानी है, ये इसी भाव पर आधारित है कि हमें किसी के साथ अन्याय नहीं करना चाहिए, और खासकर जो आज का जो परिप्रेक्ष्य है अदालतों का, अदालत में जो जज बैठे हैं उन जजों को बिना किसी भेदभाव के, बिना किसी भ्रष्टाचार के सबके साथ न्याय करना चाहिए। तो आज के परिप्रेक्ष्य में तो ये कहानी बहुत ही ज़्यादा प्रासंगिक है। तो हिंदी से अनुवाद किया गया है अंग्रेजी में, अब हम आपको इस अंग्रेजी का ही हिंदी में अनुवाद कराएँगे, ठीक है। तो कहानी बहुत अच्छी है, बड़े इंटरेस्ट के साथ आप सुनिएगा इसको। शुरू करते हैं कहानी का अनुवाद। कहानी का शीर्षक है fair play. इसका हम अनुवाद करेंगे तो इसका बनेगा, इसे हम कह सकते हैं फेयर माने होता है स्वच्छ या न्याय, प्ले माने होता है व्यवहार, यानी कि उचित व्यवहार इसको हम कह दें, या इसको न्यायपूर्ण व्यवहार हम इसको कह दें, न्यायपूर्ण व्यवहार हम इसको कह सकते हैं। इसका जो हिंदी अनुवाद होगा वो न्यायपूर्ण व्यवहार। और munshi premchand ने इसको पंच परमेश्वर के नाम से लिखा है। तो इसका पार्ट वन है, पहला भाग है इस कहानी का। Jumman Sheikh and Algu Chaudhary were good friends. Jumman Sheikh और अलगू चौधरी, वर मीन्स थे, गुड माने अच्छे, फ्रेंड्स माने मित्र। अलगू चौधरी और जुम्मन शेख दोनों आपस में अच्छे मित्र थे। सो स्ट्रॉन्ग, इतने मजबूत, वाज था, देयर माने उनका, बॉन्ड माने बंधन, उनका बंधन इतना मजबूत था, ऑफ फ्रेंडशिप, उनकी मित्रता का, उनकी मित्रता का बंधन इतना मजबूत था, दैट कि व्हेन जब, आइदर या तो, आइदर ऑफ देम उनमें से कोई भी, वेंट अवे चला जाता, वेंट अवे चला जाता, फ्रॉम द विलेज गाँव से बाहर, जब गाँव से बाहर उनमें से कोई एक कहीं चला जाता, द अदर लुक्ड आफ्टर, तो दूसरा, अदर मीन्स दूसरा, लुक्ड आफ्टर देखभाल करता, हिज फैमिली उसके परिवार की। यानी कि जब एक मित्र गाँव से किसी काम से बाहर चला जाता तो दूसरा मित्र उसके परिवार की देखभाल करता था। इतनी गहरी मित्रता थी दोनों में, इतना बड़ा विश्वास था। Both were greatly respected in the village. Both दोनों, वर मीन्स थे, ग्रेटली रेस्पेक्टेड बहुत सम्मानित, इन द विलेज गाँव में। दोनों ही गाँव में बड़े सम्मानित व्यक्ति थे, अर्थात गाँव वाले उनको सम्मान की नज़र से देखते थे कि भाई इनकी मित्रता बहुत अच्छी है। आगे क्या होता है कि जुम्मन है, Jumman had an old aunt. Jumman had an old aunt, old, old माने पुरानी, यहाँ कहेंगे इसको बूढ़ी, आंट माने चाची। देखो इंग्लिश में तो आंट ही बोलते हैं, मामी, चाची, मौसी, है ना, बुआ, इन सबको आंट बोलते हैं। लेकिन हिंदी में इन सब के लिए अलग-अलग शब्द हैं, दूसरी भाषाओं में अलग-अलग शब्द हैं। तो हिंदी में जो अपने चाचा की पत्नी होती है उसको चाची बोलते हैं, जो अपनी माँ की बहन होती है उसको मौसी बोलते हैं, जो अपने पिता की बहन होती है उसको बुआ बोलते हैं, है ना, जो मामा की पत्नी होती है उसको मामी बोलते हैं। तो सबके लिए अलग-अलग है, लेकिन यहाँ सबके लिए वही आंट है। तो यहाँ हम आंट का अर्थ करेंगे खाला या मौसी से। तो जुम्मन की एक बूढ़ी मौसी थी, who had some property, who had some property, उसके पास, सम माने कुछ, प्रॉपर्टी माने संपत्ति, उसके पास कुछ संपत्ति थी। This she transferred to him on the understanding that she would stay with him and he would look after her. This she transferred, she माने वह है, ट्रांसफर्ड माने तबादला कर दिया उसका या स्थानांतरित कर दी। जो संपत्ति है उसने, बूढ़ी मौसी ने क्या कर, क्या किया उसका, ट्रांसफर्ड टू हिम। हिम यहाँ किसके लिए प्रोनाउन आया है? जुम्मन शेख के लिए। और शी कौन है यहाँ? ओल्ड आंट, जुम्मन्स आंट। तो जुम्मन की जो आंटी है उसने क्या किया, अपनी संपत्ति को उसके नाम करवा दिया ऑन द अंडरस्टैंडिंग, एक समझौते के आधार पर, एक समझौता करके जुम्मन शेख के उस जमीन को नाम करवा दिया, दैट की she would stay with him, कि वह उनके साथ रहेगी। किसके साथ रहेगी? हिम, जुम्मन शेख के साथ। And he would look after her, और he Jumman Sheikh would, future, future tense हो गया, look after her, look after माने देखभाल करेगा, हर माने उसकी, यानी कि जुम्मन शेख उसकी देखभाल करेगा। तो समझौता यह हुआ कि मैं तुम्हें संपत्ति दे दूँगी और उसके बदले में तुम मुझे अपने साथ रखोगे और मेरी देखभाल करोगे। तो the arrangement worked well for a couple of year, couple of year दो साल। The arrangement worked very well, very well, जो अरेंजमेंट था, यानी कि जो समझौते का जो काम था, जो समझौता हुआ था, उसके आधार पर जो व्यवस्था चल रही थी, वेल ठीक तरह से चली। कब तक? कपल्स ऑफ ईयर, दो साल तक, कपल ऑफ ईयर्स यानी कि साल के दो जोड़े, साल का जोड़ा, दो साल तक ये व्यवस्था बढ़िया चली। देन द सिचुएशन चेंज्ड, उसके बाद क्या होता है, सिचुएशन जो है वो चेंज हो जाती है, परिस्थितियाँ बदल जाती हैं। सिचुएशन माने परिस्थितियाँ, चेंज्ड माने परिवर्तन होना या बदल जाना। तो परिस्थितियाँ चेंज हो जाती हैं, बदल जाती हैं। Jumman and his family were tired, Jumman और उसका परिवार, वर थे, टायर्ड तंग आ गए, ऑफ द ओल्ड रिलेटिव, उस बूढ़े संबंधी से। वो जो बूढ़ी संबंधी थी उसकी, उसकी जो खाला थी, जुम्मन शेख और उसका परिवार उसे तंग आ चुका था, परेशान हो गया था। जुम्मन बिकेम, जुम्मन हो गया, as indifferent to her as his wife. Jumman कैसा हो गया उसके लिए, इनडिफरेंट हो गया, यानी कि उसका क्या हो गया, उससे बिल्कुल अलग सा हो गया। कैसा अलग सा हो गया, देखो यहाँ से मीनिंग दिया हुआ है, became indifferent, lost interest in और डिड नॉट केयर फॉर। ऐसा हो गया जैसे उसको अपनी बूढ़ी मौसी के साथ कोई इंटरेस्ट नहीं था, यानी कि उसके साथ उसको रखना पसंद नहीं आ रहा था कि उसको मैं अपने साथ रखूँ या उसकी मैं देखभाल करूँ। तो उसमें एक अलगाव की भावना आ गई जुम्मन शेख में और जुम्मन शेख की पत्नी में। Who grudged even the little food that the old lady wanted every day. Grudged, grudge का अर्थ होता है गेव अनविलिंगली, यानी अनिच्छा से देना, नाखुश होकर के देना। यानी कि जब भाई घर की जो, अ, जुम्मन शेख की जो पत्नी थी, जब उसको खाना देने जाती थी मौसी को, तो ऐसे देती मुँह बना के, मतलब गुस्से से, कुछ ऐसे बुरा सा मुँह बना के, जिससे दादी जो, अ, मौसी है वो समझ जाती थी कि भाई ये मुझे खाना देने में खुश नहीं है। तो who grudged even, who grudged even the little food, यानी थोड़े से भोजन के लिए भी क्या होता था कि वो अनविलिंगली उसको भोजन दिया जाता था, अनिच्छा से उसको भोजन दिया जाता। That the old lady wanted every day, यानी कि जो भी वह बूढ़ी औरत रोजाना चाहती थी, यानी जो भोजन वो रोजाना खाती थी उस भोजन को कैसे दिया जाता था, अनिच्छा से दिया जाता था। She swelled, swallowed these insult along with her food for a few months. Swallowed का क्या मीनिंग है? Swallowed these insults, tolerated them, यानी कि सहन करना। She swallowed these insult, insult माने बेइज्जती, यानी कि उसने जो अपमान है, जो बेइज्जती है, कुछ समय तक महसूस महसूस किया, सहन किया अलोंग विद हर फ़ूड उस भोजन के साथ। फॉर ए फ्यू मंथ कुछ महीने के लिए। कुछ महीने तक तो उसने भोजन के साथ ही उस अपमान को गटक लिया एंड ग्रहण कर लिया। उसने कुछ नहीं कहा। But patience has its limit लेकिन पेशेंस धैर्य की भी इट्स लिमिट एक सीमा होती है। लेकिन धैर्य रखने की भी एक सीमा होती है और जब वो धैर्य टूट जाता है, सब्र टूट जाता है तो आदमी फिर किसी की नहीं सुनता है। उसको फिर क्या करना पड़ता है? उसको प्रतिरोध या विरोध करना पड़ता है। तो बूढ़ी दादी ने अब क्या की, क्या सोचा कि भाई अब ऐसे तो बात नहीं बनेगी, मैंने इनको संपत्ति भी दे दी, अब फिर खाने के नाम पर ये क्या करते हैं, मुझे परेशान करते हैं, यानी कि मेरा बिल्कुल सम्मान नहीं करते हैं। One day she spoke to Jumman. अब देखो, खाना तो मिल रहा था लेकिन, खाना मिल रहा था लेकिन फिर भी सम्मान नहीं मिल रहा था। तो खाना तो मिले लेकिन खाने के साथ में सम्मान भी चाहिए, क्योंकि सम्मान के बिना मनुष्य रह नहीं सकता, चाहे वो बूढ़ा है, चाहे बच्चा है, चाहे जवान है, सम्मान सबको चाहिए होता है। तो सम्मान नहीं मिल रहा था, इसलिए वो उसने क्या किया कि one day she spoke to Jumman. एक दिन शी स्पोक, उसने बोला टू जुम्मन, जुम्मन से। शी, यहाँ शी जो प्रोनाउन है ये ओल्ड वोमेन के लिए है, जो ओल्ड लेडी है। जुम्मन की, जुम्मन की क्या है, जो आंट है। स्पोक टू जुम्मन, जुम्मन से बोला। स्पोक, देखो ये स्पीक की सेकंड फॉर्म है, क्या है, स्पीक की सेकंड फॉर्म। माई सन, मेरे बेटे, it is now obvious that I am not wanted in your house. It is now obvious, अब ये बिल्कुल सही है कि that I am not wanted, मैं नहीं चाहती हूँ, इन योर होम, आपके घर में, कि ऑब्वियसली मैं अब आपके घर में रहना नहीं चाहती हूँ। Kindly give me a monthly allowance, kindly give me a monthly allowance, मासिक भत्ता, मुझे कृपया मुझे एक मासिक भत्ता दे दिया करो, सो दैट ताकि, सो दैट मीन्स ताकि, I can set up a separate kitchen, ताकि मैं क्या कर सकूँ, एक सेपरेट किचन सेटअप कर सकूँ, बना सकूँ, जिसमें अपना मैं खाना तैयार कर लिया करूँगी। यानी खाने किचन सेटअप का करने का मतलब है कि थोड़ी सी जगह और उसमें अपना खाना बनाने के लिए जो सामान है और जो रसोई का जो खाने का सामान है वो उसमें रख लूँगी मैं और अपने आप खाना बना लिया करूँगी। तो जुम्मन क्या जवाब देता है? देखो जुम्मन की नैतिक जिम्मेदारी तो ये थी कि भाई चलो अपनी मौसी को वो ढंग से रखे, लेकिन लालच उसके मन में आ गया, उसकी बुद्धि फिर गई थी कि वो उसको ठीक तरह से नहीं रख पा रहा था।
तो उसने क्या जवाब दिया उसको कि my wife knows best how to turn, how to run the house. My wife knows, मेरी पत्नी जानती है, बेस्ट बहुत अच्छा, how to run the house कि घर को कैसे चलाना है, कि घर को कैसे चलाना है ये मेरी पत्नी बहुत अच्छी तरह से जानती है। बी पेशेंट, धैर्य रखो, सब्र रखो। किसने कहा ये? ये जुम्मन ने कहा अपनी मौसी से। <coughs> सैड जुम्मन शेमलेसली, जुम्मन ने बेशर्मी से कहा, शेमलेसली बेशर्मी से। This made his aunt very angry, this made इसने बनाया, हिज आंट उसकी मौसी को, वेरी एंग्री बहुत नाराज। इस बात ने उसकी मौसी को बहुत नाराज कर दिया। एंड she decided, और उसने निश्चय किया, to take her case to the village panchayat. To take ले जाने, केस उस मुद्दे को, इस मामले को ले जाने का निश्चय किया कहाँ? टू द विलेज पंचायत, गांव की पंचायत में। उसने निश्चय किया कि अब इस मुद्दे को वो कहाँ रखेगी? गांव की पंचायत में रखेगी, और वहां फैसला होगा कि मुझे गुजारा भत्ता देगा या नहीं देगा। अब आगे क्या होता है, देखो कहानी में इंटरेस्ट आ रहा है ना, बहुत अच्छी कहानी है। आप इसको एक आध बार, एक दो बार इसको और रिपीट करेंगे हिंदी अनुवाद से तो आपको बहुत अच्छी कहानी लगेगी। For many days, for many days कुछ दिनों के लिए, the old lady was seen talking to the villagers explaining her case and seeking their support. The old lady was seen, जो बूढ़ी औरत है वो देखी गई, टॉकिंग बात करती हुई, टू द विलेजर्स गांव वालों से, एक्सप्लेनिंग हर केस अपने मामले को बताने का, अपने मामले का वर्णन करने या अपने मामले को समझाने के लिए वो क्या गांव वालों से बात करती हुई दिखी। एंड सीकिंग देयर सपोर्ट, और उनका सपोर्ट मांगने लगी, उनका समर्थन मांगने लगी। सपोर्ट मीन्स समर्थन, सीकिंग माने मांगना या उधार मांगना, सीकिंग माने मांगना। और वो गांव वालों का समर्थन मांगने लगी कि भाई मेरे साथ ऐसा ऐसा अन्याय हो रहा है, अब मुझे वो खाना पानी भी नहीं दे रहा ढंग से और मेरी संपत्ति भी चली गई। तो सम सिंपथाइज, सिंपैथाइज्ड विद हर, कुछ तो उसके साथ क्या थे, सहानुभूति दिखा रहे थे। अदर्स लफ्ड, और कुछ हंस रहे थे, एट हर उस पर। यानी जब कोई गरीब मुसीबत में होता है तो कुछ लोग हंसते हैं और कुछ लोग सहानुभूति दिखाते हैं। ठीक वैसा ही इस बूढ़ी आंटी के साथ हो रहा है। गांव में सब तरह के लोग होते हैं, कोई किसी के गिरने पर मजाक उड़ाता है, कोई किसी गिरे हुए को सहारा देकर के उसे उठा देता है। तो ये सोचने सोचने का नजरिया है। And a few other advised, and a few others advised her to, और कुछ लोगों ने उसको सलाह दी, हर टू सलाह दी, क्या सलाह दी?
ये सलाह दी कि make it up, make it up with her nephew, make it up की सब बातचीत में मना लो हर नेफ्यू अपने भतीजे को। नेफ्यू मीन्स भतीजा, यानी कि जो भाई का लड़का होता है, अपने भतीजे को ऐसे मना लो बातचीत में, एंड हिज वाइफ और उसकी पत्नी को, भतीजे और वाइफ से, यानी कि उसकी जो वाइफ है उसको, उससे आप बातचीत कर लो, बातचीत करके इस मामले को सुलझा लो। गांव की पंचायत में मामला ले जाना ठीक नहीं है। At last she came to Algu Chaudhary. At last और सबसे अंत में कहाँ आई वो? अलगू चौधरी के पास आ गई। She came, वह आई, केम कम की सेकंड फॉर्म है, वह अलगू चौधरी के पास आ गई। एंड और स्पोक टू हिम, और उससे बोली। क्या बोली? देखो यहाँ पास्ट टेंस है सब में, ठीक है, कहानी कहाँ चल रही है? पास्ट टेंस में चल रही है। स्पोक सेकंड फॉर्म चल रही है। You know, आप जानते हो चाची, चाची आप जानते हो, Jumman is my best friend, कि जुम्मन मेरा बेस्ट फ्रेंड है, सबसे अच्छा मित्र है। How can I, how can I to against him, यानी कि मैं उसके विरुद्ध कैसे जा सकता हूँ। अलगू सेड, अलगू ने कहा। और उन्होंने क्या कहा कि वो तो मेरा दोस्त है, तुम तुम जानती हो अच्छी तरह से, तो मैं उसके विरोध में कैसे जा सकता हूँ। बट इज इट राइट, लेकिन ये ठीक है माई सन, मेरे बेटे, टू कीप मम, चुप रहना या मूक दर्शक बना रहना, and not say what you consider just and fair, just and fair, यानी कि इस न्याय पर विचार करना नहीं चाहते। क्या कह रही है वो कि बट इज इट राइट, ये सही है मेरे बेटे, लेकिन to keep mum and not say what, not say, एकदम चुप रहना चाहते हो और कुछ नहीं कहना चाहते हो, what you consider just and fair, यानी कि जो ये न्याय है, इस न्याय को, न्याय पर विचार करने के लिए आप चुप रहना चाहते हो, कुछ नहीं कहना चाहते। Pleaded the old lady, old lady ने अपनी दलील दी अलगू चौधरी से, अपना तर्क दिया कि क्या तुम न्याय की बात ना कहोगे। जब आप इस हिंदी में इस कहानी को पढ़ोगे तो उन्होंने कहा, जो खाला है, जो मौसी, उसने क्या कहा था हिंदी में, जो एग्जैक्ट वर्ड है इसके लिए वो है क्या, क्या, क्या वर्ड है इसका कि क्या, क्या आप न्याय की बात ना कहोगे, मित्रता के बहस से क्या आप न्याय की बात ना कहोगे। Come to the panchayat and speak the truth, come to the panchayat, panchayat में आओ, एंड स्पीक द ट्रुथ, और सत्य बोलो। ये खाला मौसी ने उससे कहा। She said, उसने कहा, किसने कहा? शी किसके लिए यहाँ पर? उस खाला के लिए है, जुम्मन्स की आंटी के लिए। Algu did not reply, Algu कोई उत्तर नहीं दे पाया।
But her word kept ringing in his ears, लेकिन उसके शब्द हर, ये क्या है, फेमिनियन है, जो मौसी ने जो शब्द कहे थे, हर वर्ड्स उस मौसी के शब्द केप्ट रिंगिंग बज रहे थे इन हिज ईयर, उसके कान में, उसके कानों में उस बूढ़ी मौसी के शब्द बज रहे थे, अर्थात उसके अंदर तक वो आवाज़ जा रही थी। वो बार बार उसी बात को सोच रहा था कि क्या मित्रता के बहसे सत्य ना क्या हो गए या न्याय की बात ना कहोगे। ये बात उसको अंदर अंदर कुरेदने लगी। अब पार्ट सेकंड शुरू होता है कहानी का। अब पार्ट सेकंड में क्या है, अब देखो पहला पार्ट क्या हो गया कि जुम्मन की, जुम्मन शेख और अलगू चौधरी की मित्रता बता दी। फिर जो जुम्मन शेख की चाची है, जो मौसी है, उससे संपत्ति के मामले में, पालन पोषण के नाम, भरण पोषण के नाम मामले में क्या हो गया, उलझन हो गई और उसका क्या आ गया, उसका पंचायत का समय आ चुका है उस विवाद के निपटारे के लिए। तो the panchayat was held the same evening under an old banyan tree. The panchayat was held, panchayat बुलाई गई द सेम इवनिंग, उसी शाम को, under an old banyan tree, नीचे कहाँ, अंडर माने नीचे, एन माने एक, ओल्ड माने पुराने, बनियान माने बरगद, ट्री माने पेड़, एक पुराने बरगद के पेड़ के नीचे उसी शाम को पंचायत बुलाई गई। Jumman stood up and said, Jumman खड़ा हो गया और सैड कहने लगा, the voice of the panch is the voice of God. The voice of the panch की पंच की आवाज is the voice of God, ईश्वर की आवाज होती है। Let my aunt nominate the head panch, मैं लेट माई आंट, मैं अपनी चाची पर छोड़ता हूँ, नॉमिनेट द हेड पंच, कि हेड पंच को यानी मुखिया पंच को नॉमिनेट करे, नामित करे, जिसको बनाना चाहे उसका नाम ले दें कि हाँ मैं इसको पंच बनाना चाहती हूँ। आई विल अबाइड, मैं स्वीकार कर लूंगा, आई विल अबाइड, मैं स्वीकार कर लूंगा बाय हर डिसीजन, उसके निर्णय को, जो भी वो निर्णय सुनाएगा मैं उस निर्णय को स्वीकार कर लूंगा। अब देखिए कहानी यहां से पलट जाती है, क्योंकि जैसे ही जो पंच बनता है वो पंच निष्पक्ष न्याय सुना देता है और जुम्मन शेख और अलगू चौधरी की जो दोस्ती है वो दुश्मनी में बदल जाती है। The panch knows neither friend nor enemy. Panch knows, panch जानता है, नाइदर ना तो फ्रेंड को, नॉर एनिमी ना ही शत्रु को। यहाँ नाइदर और नॉर का प्रयोग किया गया है, नाइदर नॉर। जो पंच है ना तो मित्र को जानता है ना ही शत्रु को जानता है, अर्थात कहने का मतलब है कि पंच के लिए ना तो कोई मित्र होता है ना कोई शत्रु होता है, जो भी निर्णय लेगा बिल्कुल निष्पक्ष होकर के लेगा।
What do you say to Algu Chaudhary, आप अलगू चौधरी से क्या कहना चाहते हैं? What do you say to Algu Chaudhary, the old lady announced, कि अलगू चौधरी के बारे में आप क्या कहना चाहते हैं? द ओल्ड लेडी अनाउंस्ड, बूढ़ी औरत ने अनाउंस कर दिया, आवाज़ लगा दी कि मैं अलगू चौधरी को पंच बनाना चाहती हूँ, किसी को इसमें कोई आपत्ति है तो बता दो। फाइन, बहुत बढ़िया, रिप्लाइड जुम्मन, जुम्मन ने रिप्लाई किया, उत्तर दिया, हाइडिंग हिज जॉय, अपने अंदर आनंद को छिपाते हुए, हाइडिंग छिपाते हुए, हिज जॉय अपने अंदर आ-, आनंद को, over this unexpected piece of luck, यानी कि भाग्य का एक टुकड़ा, अनएक्सपेक्टेड जिसकी कोई अपेक्षा नहीं थी कि ऐसा भी हो सकता है कि मेरा मित्र अलगू चौधरी पंच बन जाएगा। तो ये उसने क्या लगा, ये उसे भाग्य से अनपेक्षित, एक अनपेक्षित भाग्य क्या मिला उसको, अ, सौभाग्य, सौभाग्य महसूस हुआ उसको। तो इस आनंद को वो अंदर ही अंदर छिपाते हुए बोला कि बहुत बढ़िया। चाची, you are aware of my friendship with Jumman, said Algu. Algu ने कहा चाची कि you are aware of my friendship with Jumman, आप मेरे और जुम्मन की मित्रता के बारे में जानती हो, अवेयर माने जानती हो, जागरूक हो, आपको पता है मेरे और उसकी मित्रता है। I know that, मैं जानती हूँ। रिप्लाइड द आंट, आंट ने उत्तर दिया, जवाब दिया कि मैं जानती हूँ, बट आई ऑल्सो नो, मैं ये भी जानती हूँ, that you will not kill your conscience. That क्या जानती हूँ कि यू विल नॉट किल, आप नहीं मारोगे, योर कंसाइंस, अपनी अंतरात्मा को, for the sake of friendship, अपनी मित्रता के खातिर, अपनी मित्रता की खातिर आप अपनी अंतरात्मा को नहीं मारोगे, ये भी मैं जानती हूँ, आप बिल्कुल सच बोलोगे। God lives in the heart, ईश्वर हृदय में रहता है, ऑफ द पंच, पंच के, ईश्वर पंच के हृदय में रहता है, एंड और his voice is the voice of God, उसकी जो आवाज़ है वो ईश्वर की आवाज़ होती है। And the old lady explained her case, और बूढ़ी औरत ने अपने केस को, अपने मामले को एक्सप्लेन करना शुरू कर दिया, लोगों के सामने वर्णन करना शुरू कर दिया। तो देखिए कितनी बढ़िया बात कही थी उस बूढ़ी मौसी ने कि मुझे ये भी पता है कि आप अपनी मित्रता के कारण सत्य से चूकोगे नहीं, न्याय करोगे, क्योंकि पंच के हृदय में क्या होता है, ईश्वर का वास होता है, ईश्वर रहता है। तो जुम्मन सेड अलगू, जुम्मन ने, जुम्मन सेड अलगू, अलगू ने कहा, कि Jumman you and I are old friends, कि तुम और मैं दोनों पुराने मित्र हैं। यू एंड आई, यू किसके लिए आया यहाँ पर? यू आया है जुम्मन शेख के लिए और आई किसके लिए आया है? आई आया है यहाँ अलगू चौधरी के लिए। तो अलगू चौधरी कह रहा है कि you and I are old friends, कि तुम और मैं दोनों पुराने मित्र हैं। Your aunt is as dear to me as you. और देखो कितनी गहरी बात कही उसने कि तुम्हारी चाची इज एज डियर, इतनी ही प्रिय है टू मी मेरे लिए, एज यू जितनी कि तुम, जितने तुम मुझे प्रिय हो उतनी ही प्रिय, उतनी ही प्रिय तुम्हारी चाची भी हैं। Now I am a panch, अब मैं एक पंच हूं। You and your aunt are equal before me. You and your aunt, तुम और तुम्हारी चाची, आर इक्वल समान है, इक्वल मीन्स समान, बिफोर मी मेरे सामने। अब मेरे सामने तुम और तुम्हारी चाची दोनों मेरे लिए समान हैं। What have you, what have you to say, आप क्या कह, कहना चाहते हैं इन योर डिफेंस, अपने बचाव में। डिफेंस मीन्स बचाव। जैसे अदालत में बचाव का मौका दिया जाता है ना कि आप अपने बचाव में कुछ कहना चाहते हैं क्या, जज पूछता है, तो जो आरोपी होता है उस आरोपी को मौका दिया जाता है। तो अलगू चौधरी ने भी कहा कि आप अपने बचाव के पक्ष में क्या कहना चाहते हैं। थ्री इयर्स एगो, तीन साल पहले, बिगेन जुम्मन, जुम्मन ने कहना शुरू किया, जुम्मन, जुम्मन ने कहना शुरू किया कि तीन साल पहले, यहां से शुरू करेंगे इसको, तीन साल पहले my aunt transferred her property to me. My aunt transferred, मेरी चाची ने, मेरी मौसी ने मुझे जमीन दे दी, हर प्रॉपर्टी टू मी, अपनी संपत्ति मुझे, मेरी चाची ने अपनी संपत्ति तीन साल पहले मुझे दे दी। I promise, I promised to support her as long as she lived. मैंने वायदा किया टू सपोर्ट हर, मैंने उसका समर्थन देना, अर्थात समर्थन देने का यह मतलब क्या होगा, उसको सहारा देना, कि मैंने उसको तब तक सहारा देने के लिए कहा था एज she lived, जब तक वह जीवित रहेगी, जब तक वह जीवित रहेगी मैं उसको सहारा देता रहूंगा, उसका पूरा भरण पोषण मैं करूंगा, ये मैंने उसको वायदा किया था। I have done all I could, I have done मैं कर चुका हूं, I have done मैं कर चुका हूं, ऑल I could जो सब कुछ मैं कर सकता था वो मैं सब कर चुका हूं। There have been a couple of quarrels between my wife and her. There have been a couple of quarrels, उनकी कुछ झगड़े, एक दो बार झगड़ा हो गया था। क्वेरल, एक कपल ऑफ क्वेरल्स, क्वेरल्स मान झगड़ा, यानी एक दो बार झगड़ा मेरी पत्नी और हर यानी कि उसकी मेरी चाची के बीच में हो गया। But I can't stop it, लेकिन मैं इसको रोक तो नहीं सकता।
Now my aunt is claiming a monthly allowance for me. Now अब माई आंट इज क्लेमिंग, मेरी चाची मांग रही है ए मंथली अलाउंस, एक मासिक भत्ता फ्रॉम मी, मुझसे। अब मेरी चाची मुझसे मंथली भत्ता मांग रही है, मासिक भत्ता मांग रही है कि मुझे महीने पर पैसे दो। दिस इज नॉट पॉसिबल, यह संभव नहीं है। That's all I have to say, बस मैं यही इतना ही कहना चाहता हूँ। यानी जुम्मन शेख ने अपनी बात बता दी कि मैं इससे ज़्यादा उसको कुछ नहीं दे सकता, मैं भत्ता इसको नहीं दे पाऊंगा। Jumman was cross examined by Algu and others. Jumman was cross examined, cross examine किया गया यानी कि जिरह की गई, बहस की गई, किससे? उससे। जुम्मन से बहस की किसने की? अलगू ने की, और उस जो अन्य लोग बैठे हुए थे उन्होंने जिरहबाजी की। देन द अलगू अनाउंस्ड, तब अलगू ने अनाउंस किया, घोषित किया, we have gone into the matter carefully. We have gone, हम जा चुके हैं, इनटू द मैटर, मामले में, केयरफुली, पूरी सावधानी से। हमने पूरी सावधानी से इस मामले को देखा है। इन आवर ओपिनियन, और हमारी समझ में, Jumman must pay his aunt a monthly allowance. और हमारा ओपिनियन ये है कि जुम्मन मस्ट पे, जुम्मन पे करेगा, भुगतान करेगा, हिज आंट, अपनी चाची को, ए मंथली अलाउंस, मासिक भत्ता, कि जुम्मन अपनी चाची को मासिक भत्ता देगा, और या फिर else the property goes back to her, या फिर क्या करेगा, property goes back to her, संपत्ति वापस कर देगा। या तो मासिक भत्ता देगा, नहीं तो संपत्ति उसको वापस करनी पड़ेगी। ये फैसला अलगू चौधरी ने सुना दिया। अब इसको देख पूरी पंचायत सन्न रह जाती है और जो जुम्मन शेख है वो भी सकते में रह जाता है कि मेरे मित्र ने मेरे विरोध में कैसे फैसला दे दिया। अब यही तो मित्र की घड़ी होती है कि मित्र कहाँ साथ देता है, लेकिन अलगू चौधरी ने न्याय किया क्योंकि वो पंच बन गया, तो यहाँ मित्र का साथ ना दे सका, उसने न्याय का साथ दिया। लेकिन जुम्मन शेख इस न्याय को नहीं समझ पाया और उसने क्या मन ही मन क्या बना लिया, उसे दुश्मनी बना ली। Now the two friends were seldom seen together. Seldom का मतलब होता है कभी कभी, रेयरली। अब दोनों मित्र are seldom seen together, together माने साथ साथ, सीन माने देखे जाते हैं। अब कभी कभी ही दोनों मित्र एक साथ देखे जाते हैं, अन्यथा नहीं देखे जाते हैं। The bond of friendship, bond माने बंधन, ऑफ फ्रेंडशिप मित्रता का, मित्रता का बंधन बिटवीन बीच में, देम उनके, वाज ब्रोकन टूट गया। उनके बीच में मित्रता का बंधन अब टूट गया था। इनफैक्ट वास्तव में Jumman was Algu's enemy, Jumman Algu का शत्रु बन गया। एनिमी मीन्स शत्रु।
अलगूज अलगू का, जुम्मन अलगू का शत्रु बन गया। एंड और वांटेड हिज रिवेंज, वांटेड माने चाहता था, हिज रिवेंज अपना बदला, और अपना बदला अपना प्रतिशोध लेना चाहता था। देखो एक समय पर ऐसा था जब दोनों मित्र एक दूसरे के घर की रखवाली किया करते थे, लेकिन अब ऐसा समय आ गया, क्या समय आ गया कि वो मित्र की जान लेने पर अर्थात मित्र से बदला लेने पर तुला हुआ है। तो पंचायत का फैसला हो गया, जुम्मन शेख नाराज हो गया, मौसी को दोबारा से फिर से वही खाना पानी के लिए पैसा मिलने लगा। अब होता है भाग तीन शुरू। डेज पास्ड एंड, और दिन गुजर गए, यानी और दिन गुजरते चले गए। As till as ill luck, ill luck यानी बुरे भाग्य से, बीमार लक दुर्भाग्य से, वुड हैव इट, और उसका बुरा भाग्य शुरू हो गया। क्या हुआ कि Algu Chaudhary found himself in a tight spot. Tight spot एक कठिन परिस्थिति में, डिफिकल्ट सिचुएशन, एक कठिन परिस्थिति में अलगू चौधरी ने अपने आप को पाया, यानी कि उसके पास, उसके सामने क्या हुआ, एक कठिन परिस्थितियाँ खड़ी हो गई। One of his fine pair of bullocks died. One of एक, his fine pair of bullocks, fine pair, pair माने जोड़ा, बलॉक्स माने बैल, बैलों के एक सुंदर जोड़े में से एक, वन डाइड मर गया। यानी उसके पास बैलों की एक जोड़ी थी और उनमें से एक बैल मर गया। And he sold the other, और दूसरा बेच दिया टू समझू साहू, समझू साहू के लिए। एक बैल का वो करता कि एक बैल से हल तो जोता जाता नहीं, तो उसने दूसरा बैल समझू साहू को बेच दिया। एक कार्ट ड्राइवर जो कि गाड़ी का चालक था, ड्राइवर मीन्स चालक, कार्ट माने गाड़ी, ऑफ द विलेज गांव में, वह गांव का ही एक गाड़ी चालक था। The understanding was that, understanding एक समझौता हुआ, दैट क्या कि साहू वुड पे, साहू पे करेगा, भुगतान करेगा, the price of the bullock, बैल की कीमत, प्राइस ऑफ द बलॉक बैल की कीमत, इन ए मंथ्स टाइम, एक महीने के समय में। समझौता ये हुआ कि साहू जो समझू साहू है, बैल की कीमत एक महीने में अदा कर देगा, पे अदा करना। To his it, it so happened that the bullock died within a month, लेकिन क्या हुआ, इट इज सो हैपेंड, लेकिन ऐसा घटित हो गया, दैट की the bullock died within a month, जो बलॉक है, जो बैल है, डाइड मर गया, विद इन ए मंथ, एक ही महीने में, एक महीने में वो बैल मर गया।
अब मुसीबत खड़ी हो गई, वो पैसा कहाँ से चुकाएगा? Several months after the bullock's death, several months after, कई महीने बाद, द बलॉक्स डेथ, बैल की मृत्यु के, बैल की मृत्यु के कई महीने बाद। अब देखो अलगू चौधरी ने भी बड़ा धैर्य रखा कि भाई बैल की मृत्यु हो गई इसलिए उसने उससे पैसे नहीं मांगे। लेकिन काफ़ी महीने बाद Algu remind Sahu, Algu reminded Sahu, Algu ने साधु को याद दिलाया of the money he did not, he had not yet paid, जो उसने अभी तक भुगतान नहीं किया। मनी माने धन, he had not, had ही माने वह है, हैड नॉट नहीं किया, येट फिर भी पेड माने भुगतान, यानी जिस धन का उसने अभी तक भुगतान नहीं किया है उसको रिमाइंड कराया, उसको याद दिलाया। Sahu got very annoyed, Sahu बिगड़ उठा यानी बड़ा नाराज हुआ। I can't पे, मैं पे नहीं कर सकता, भुगतान नहीं कर सकता। You a penny for the wretched beast beast you sold me. Pen, a penny, a penny का मतलब एक भी पैसा, बीस्ट माने जानवर, रेस्ट माने बीमार, यानी कि बीमार खराब जानवर तुमने मुझे बेच दिया, मैं इसके लिए तुम्हें एक पैसा भी नहीं दे सकता। He brought us, he brought us nothing, वह मेरे लिए कुछ नहीं लाया, बट रुइन, लेकिन क्या किया, विनाश कर दिया मेरा, यानी कि उसने मेरे लिए कमाया तो कुछ नहीं लेकिन मेरा विनाश कर दिया। I have a bullock, अब मेरे पास एक बैल है। यूज इट, आप इसको यूज कर लो फॉर ए मंथ, एक महीने के लिए, एंड देन, और फिर रिटर्न इट टू मी, मुझे वापस कर देना कि भाई मेरे पास पैसे तो नहीं है, मेरे पास एक बैल बचा है, एक महीने के लिए तुम ले जाओ फिर मुझे वापस कर देना। No money for the dead bullock, मरे हुए बैल के लिए नो मनी, कोई धन नहीं है मेरे पास। ही सेड एंग्रीली, उसने गुस्से में कहा, बिल्कुल गुस्से में कह दिया उसने कि भाई मेरे पास मरे हुए बैल के लिए कोई पैसा नहीं है, तुम्हें चाहिए तो ये बैल एक मेरे पास बचा हुआ है, इसे ले जाओ और अपना काम कर लो और एक महीने बाद मुझे वापस दे जाना। अब देखो कहानी बड़ी लंबी है, है ना, एक बार में आप परेशान हो जाएंगे, इसलिए आप कहानी को दोबारा में आधी आपने अब सुन ली, आधी आप बाद में सुन सकते हैं, और यदि आप में इतनी कैपेसिटी है, इतनी क्षमता है तो आप बैठ करके लगातार इस कहानी को सुन भी सकते हैं। ठीक है, हम आगे चलते हैं। अलगू डिसाइडेड, अलगू डिसाइडेड, अलगू ने डिसाइड किया, निश्चय किया, to refer the case to the panchayat, to refer to the, refer the case, इस केस को ले जाने का, टू द पंचायत, पंचायत में। अलगू ने पंचायत में इस मुद्दे को उठाने का निश्चय किया। फॉर ए सेकेंड टाइम, यह दूसरा समय था, दूसरी बार था, इन ए फ्यू मंथ्स, कुछ ही समय में, कुछ ही महीनों में यह दूसरी बार ऐसा था कि preparation for holding the panchayat were made. Holding the panchayat, panchayat बिठाने के लिए प्रिपरेशन तैयारियाँ वर मेड हो गई थी, पूरी तैयारियाँ पंचायत बिठाने के लिए हो गई। And the both the parties, दोनों दल, started meeting people seeking their support. Started meeting, meeting शुरू कर दी, पीपल लोगों से, सीकिंग मांग रहे थे, देयर सपोर्ट अपना समर्थन, उनका समर्थन मांग रहे थे। लोगों ने यानी कि उन दोनों ने अपने अपने जो लोग थे उनसे समर्थन मांगना शुरू कर दिया। पंचायत शुरू हो गई है। The panchayat was held under the old banyan tree. Panchayat उसी बरगद के पुराने पेड़ के नीचे शुरू हुई। अलगू स्टूड अप, अलगू खड़ा हो गया, एंड सेड और कहा, क्योंकि अलगू का बैल था तो अलगू ने शुरुआत की कि the voice of the panch is the voice of God. पंच की आवाज भगवान की आवाज होती है। Let Sahu nominate the head panch. Let मैं छोड़ता हूँ, साहू नॉमिनेट, साहू नॉमिनेट करेगा, नामित करेगा the head panch, head panch को। I will abide by his decision, मैं उसके डिसीजन को अबाइड कर लूंगा, स्वीकार कर लूंगा। अलगू कहता है कि मैं साहू पर यह निर्णय छोड़ता हूं कि वो किसको पंच बनाएगा, जो भी वो पंच बने बनाएगा मैं उसके निर्णय को स्वीकार कर लूंगा। Sahu saw his chance, Sahu ने इसमें अपना अवसर देखा, एंड प्रपोज्ड और प्रस्ताव दे दिया, the name of Jumman, Jumman का, जुम्मन के नाम का प्रस्ताव दे दिया। अलगूज हार्ट स्नैक, अलगू का दिल बैठ गया। अलगूज हार्ट सैंक, अलगू का दिल बैठ गया। And he turned pale, but what could he do. He turned pale, उसका चेहरा कैसा पड़ गया, पेल हो गया, पीला पीला हो गया, उसका चेहरा पीला पड़ गया। किस बात से कि जुम्मन शेख अब मुझसे अपनी दुश्मनी निकालेगा और वो मेरे साथ न्याय नहीं करेगा, इस बात से वो घबरा गया। But what could he do, लेकिन वो कर ही क्या सकता है। पंचायत जो पंच चुन लिया गया वो चुन लिया गया। The moment Jumman become head panch, Jumman के हेड पंच बनते समय या बनने के क्षण ही रियलाइज्ड, उसने महसूस किया his responsibility of as जज, एक जज के तौर पर जिम्मेदारियों को। जैसे वो पंच बना उसने जज के तौर पर यानी पंच बनने के तौर पर उसने अपनी जिम्मेदारियों को महसूस किया। And the dignity of his office, office का मतलब यहाँ पर पोस्ट होगा, और उस पद की डिग्निटी के बारे में महसूस किया कि जो जज की डिग्निटी है, जो गरिमा है, वो क्या होती है, उसने पंच बनने के बाद महसूस कर लिया। Could he seated in that high place, could he seated in the high place, जब वो ऊंचे स्थान पर बैठेगा, he have his revenge now, या बदला लेगा कि क्या वो इतने ऊंचे स्थान पर बैठकर अपना बदला लेगा, ये वो सोच रहा है। ही थॉट, उसने सोचा, एंड थॉट और सोचा, यानी उसने बार बार सोचा कि क्या वो इस जज के पद पर, इस पंच के बैठ, पद पर बैठ करके वो अपना बदला पूरा करेगा। नो, नहीं, ही मस्ट नॉट, वो ऐसा नहीं करेगा। He must not allow his personal feeling, ये अपनी व्यक्तिगत भावनाओं को अनुमति नहीं देता, to come in the way of speaking the truth and doing justice, speaking the truth सच बोलने में, एंड डूइंग जस्टिस न्याय करने में, कि सच बोलने में और न्याय करने में वो अपनी व्यक्तिगत फीलिंग्स को, व्यक्तिगत भावनाओं को इसमें नहीं आने देगा, क्योंकि वो उनकी व्यक्तिगत दुश्मनी है। Both Algu and Sahu stated their case, Algu और साहू दोनों ने ही अपने अपने, अपने अपने मामले को सामने रखा। दे वर क्रॉस एग्जामिन्ड, दोनों पर जरहबाजी हुई, दोनों पर जरह हुई, बहस हुई, एंड और दोनों से प्रश्न पूछे गए, क्रॉस एग्जामिन दोनों से प्रश्न पूछे गए। The case was considered deeply, इस मामले को बड़ी गंभीरता से देखा, कंसीडर्ड देखा, डीपली गंभीरता से, कंसीडर्ड मतलब विचार करना, बड़ी गंभीरता से इस मामले पर विचार किया गया। Then Jumman stood up, Jumman खड़ा हो गया, एंड अनाउंस्ड, और घोषणा की, निर्णय सुनाया। क्या सुनाया? इट इज आवर ओपिनियन, ये हमारा ओपिनियन है, ये हमारा दृष्टिकोण है, that Sahu should pay Algu the price of the bullock, कि साहू शुड पे भुगतान करेगा अलगू, अलगू के लिए, the price of the bullock, बैल की कीमत। तो जुम्मन ने फैसला सुनाया कि साहू अलगू को बैल की कीमत चुकाएगा। व्हेन साहू बॉट, जब साहू ने बॉट माने खरीदा, बाय की सेकंड फॉर्म, द बलॉक बैल खरीदा था, it suffered from no disability और डिजीज, उसमें कोई अयोग्यता या कोई बीमारी नहीं थी। The death of the bullock was unfortunate, bullock की जो मृत्यु है वो कैसी है, दुर्भाग्यवश हुई है, अनफॉर्चुनेट हुई है। But Algu can't, Algu can not be blamed for it, लेकिन अलगू इसके लिए किसी को ब्लेम नहीं कर सकता, किसी पर इसका आरोप नहीं लगा सकता कि भाई मेरा बैल इसकी वजह से मरा है। Algu could not contain his feeling, अलगू अपनी भावना को संभाल नहीं पाया। ही स्टूड अप, वह खड़ा हुआ, एंड सेड लाउडली ओवर, जोर से बोलने लगा, एंड ओवर अगेन, और फिर बोला। उसने बार बार जोर से बोलने लगा, victory to the panchayat, panchayat की जीत हुई। Victory to the panchayat, panchayat की जीत हुई। This is justice, यह न्याय है। God lives in the voice of the panch. God lives, भगवान रहते हैं, in the voice of the panch, पंच के आवाज में, पंच की आवाज में भगवान रहते हैं। ये वाक्य किसने कहे? अलगू चौधरी ने कहे। कब कहे? जब जुम्मन ने अलगू के पक्ष में फैसला सुना दिया। अब इसका लास्ट पैरा है, सून आफ्टर, जल्दी ही, Jumman came to Algu, Jumman Algu के पास आया, एम्ब्रेस्ड, और गले लगा लिया, हेम उसको। जुम्मन अब अलगू के पास आया और गले लगा लिया उसको, एंड सेड, और कहने लगा, सिंस द लास्ट पंचायत, कि पिछली पंचायत से, I had become your enemy, मैं तुम्हारा शत्रु बन गया था। पिछली पंचायत, पंचायत से मैं तुम्हारा शत्रु बन गया था। क्यों? क्योंकि तुमने मेरे खिलाफ फैसला दिया था। टुडे आई रियलाइज्ड, आज मैंने महसूस किया, what it meant to be a panch. What it meant, क्या मतलब होता है, मींट माने मतलब, क्या मतलब होता है टू बी ए पंच, एक पंच बनने का, कि एक पंच बनने का मतलब क्या होता है, आज मैंने महसूस किया। A panch has no friend nor enemy, एक पंच का ना कोई मित्र होता है ना कोई शत्रु होता है, अर्थात वो, वह शत्रु और मित्र के हिसाब से कोई फैसला नहीं सुनाता। ही नोज ओनली जस्टिस, वह केवल न्याय जानता है। Let no one deviate from the path of justice and truth for friendship और enemy, uh, enmity. Let no one deviate from the path of justice, कोई भी न्याय और सत्य, न्याय और सत्य के रास्ते, रास्ते से नहीं भटक सकता, फॉर फ्रेंडशिप और एनिमिटी, यानी मित्रता और शत्रुता, एनिमिटी माने शत्रुता, मित्रता और शत्रुता के लिए कोई न्याय और सत्य का रास्ता नहीं छोड़ सकता। अलगू एम्ब्रेस्ड, अलगू ने बाहों में भर लिया, गले लगा लिया हिज फ्रेंड, अपने मित्र को, एंड वेप्ट, वेप्ट रोने लगा। ये weep, W double E P की सेकंड फॉर्म है वीप।
और रोने लगा and his tears washed away और उसके आंसुओं से धुल गया ऑल द डर्ट पूरी गंदगी। ऑफ मिसअंडरस्टैंडिंग गलत फहमी की बिटवीन देम उनके बीच में। जो उनके बीच में गलत फहमी हुई थी, उस गलत फहमी की गंदगी इन रोने के आंसुओं से सारी धुल गई, साफ हो गई। और दोनों फिर से अच्छे मित्र बनकर रहने लगे। तो विद्यार्थियों, आपने देखा कि पाठ में, कहानी में किस तरह से एक अदालत का जो जज होता है, एक पंच जो होता है, उसको दिखाया गया है कि वो कितना ईमानदार होना चाहिए, क्योंकि उसकी आवाज़ में क्या होता है, भगवान की आवाज़ होती है। जितना भी समाज वहाँ बैठा होता है, वो सब उस पर भरोसा करते हैं कि ये सही निर्णय देंगे। लेकिन आप देखते हैं तमाम हालातों को, अपराधी छूट जाते हैं, बहुत लंबे लंबे समय तक उनको जमानतें मिल जाती हैं, न्याय नहीं मिल पाता। तो ये तमाम सारी चीज़ें आज के समय में हो रही हैं और ये कहानी बड़ी ही लाभप्रद है आपके लिए। बहुत अच्छी कहानी है छोटे बच्चों के लिए। आप चाहें तो इसको हिंदी की कहानी में भी इसको सुन सकते हैं, ठीक है। तो वीडियो आपको अच्छा लगा होगा, अच्छा लगा है तो लाइक ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें और इंतज़ार कीजिए हमारे अगले वीडियो का। Thank you.